इस वीडियो का टॉपिक है knee joint. Knee joint जो है ये हिंज टाइप का जॉइंट है। हिंज टाइप का जॉइंट यानी जिसकी मूवमेंट एक किताब की तरह होती है। हम आ, किताब को एक ही डायरेक्शन में ओपन करते हैं और क्लोज करते हैं। वैसे ही knee joint की मूवमेंट भी 180 डिग्री में होती है और एक ही तरह से होती है, एक ही लाइन में होती है। Knee joint जो है ये तीन इंपॉर्टेंट बोन्स से बना है। वे तीन इंपॉर्टेंट बोन्स है femur, जिसे थाई बोन कहा जाता है, दूसरा इंपॉर्टेंट बोन है tibia, जिसे शिन बोन कहा जाता है, और तीसरा इंपॉर्टेंट बोन है patella, जिसे नी कैप कहा जाता है। तो आप मेरे साथ इसे रिवाइज कीजिए। फर्स्ट इज femur, दूसरा है tibia और तीसरा है patella. Femur, tibia और patella, femur, tibia और patella. अभी अगर इन बोन्स को वैसे ही रख दिया जाए तो क्या ये जॉइंट बन पाएगा? बिल्कुल नहीं होगा। उसे किसी फाइबर से, किसी रस्सी से बांधना तो होगा। तो वो रस्सी का काम लिगामेंट्स करते हैं। किसी भी जॉइंट में बोन्स को बांध के रखने के लिए जो फाइबर्स होते हैं वो होते हैं लिगामेंट्स। लिगामेंट्स क्या करते हैं? दो बोन्स को जॉइंट में जोड़ते हैं। Knee joint का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है मूवमेंट। Knee joint में फ्लेक्शन और एक्सटेंशन, ये दो तरह की मूवमेंट पॉसिबल है। फ्लेक्शन यानी घुटनों से पैर को मोड़ना, जैसे वज्रासन, पद्मासन, इनमें घुटनों से हम पैर को मोड़ते हैं तो इसे हम फ्लेक्शन कहते हैं। किसी भी जॉइंट को अगर हम मोड़ते हैं इस तरह से तो हम इसे फ्लेक्शन कहते हैं, बेंडिंग जब होती है। दूसरी जो मूवमेंट है वो है एक्सटेंशन। एक्सटेंशन यानी घुटनों से पैर को सीधा रखना, जैसे ताड़ासन, शीर्षासन, पश्चिमोत्तानासन, इसमें हम पैरों को सीधा रखते हैं घुटनों से, तो इसमें एक्सटेंशन होता है। तो knee joint की दो ही तरह की मूवमेंट मोस्टली होती है, वो है फ्लेक्शन और एक्सटेंशन। इसी तरह का और एक जॉइंट है जो knee joint की तरह ही फ्लेक्शन और एक्सटेंशन करता है और वो भी हिंज टाइप का ही जॉइंट है। इसे आपने जरूर गेस किया होगा, वो है एल्बो जॉइंट। एल्बो और knee joint दोनों ही हिंज टाइप के जॉइंट है जो एक्सटेंशन और फ्लेक्शन की मूवमेंट करते हैं। मैं Ram Mahalle, author of anatomy book for yogi. इस वीडियो को लाइक करने के लिए, आपके योग मित्रों के साथ शेयर करने के लिए और आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।